नमस्कार दोस्तों, मैं कुंदन शर्मा आप सभी लोगों का welcome करता हूं अपने channel YMW FINANCIAL SERVICES पे। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपने बिजनेस के लिए कोई नया EPFO number आपने लिया है और आपने अभी तक अपने EPFO number में कोई भी नए एम्प्लॉय को ऐड नहीं किया है, यानी कि आपका बिजनेस जो है पूरी तरह से बंद है और आपका कंट्रीब्यूशन जो है वो जीरो है, तो उस केस में जो है आपको अपने EPFO number का भी जो है नील रिटर्न हर एक महीने पंद्रह तारीख से पहले तक आपको फाइल कर देना है। तो फ्रेंड्स, हम लोग इस वीडियो में पूरा स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि अगर आपको अपने EPFO number का नील रिटर्न फाइल करना है तो उसके लिए आप कैसे फाइल कर सकते हैं। तो आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप के शुरू से अंत तक जरूर देखें ताकि जो भी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दे रहा हूं उसकी नॉलेज आपको पूरी तरह से मिल सके। और फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्रेंड्स आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर ले ताकि फ्रेंड्स जितने भी मेरे नए नए वीडियो है जीएसटी और अकाउंटिंग रिलेटेड उसकी नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
आपको अपना ब्राउज़र ओपन करना है और इसमें आपको टाइप करना है E P F India dot G O V dot in. जैसे ही आप E P F India dot G O V dot in type करेंगे तब आपके सामने ई पी एफ ओ का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होकर आ जाएगा। तो इसको जो है आपको यहाँ पे क्रॉस कर लेना है। Then उसके बाद आपको रिटर्न फाइलिंग करना है, तो उसके लिए जो है आप देख रहे हैं यहाँ पे ई सी आर रिटर्न पेमेंट लिखा हुआ है, तो आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे जो है आपका लॉगिन का डैशबोर्ड ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पे आप अपना यूजर आईडी और यहाँ पासवर्ड मेंशन करके जो है आप इसमें लॉगिन कर लेंगे। चलिए मैं लॉगिन कर लेता हूँ। आप देख रहे हैं मैंने अपने ई पी एफ ओ के प्रोफाइल में मैंने लॉगिन कर लिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है आपको रिटर्न फाइलिंग करना है, तो उसके लिए जो है आपको पेमेंट पे जाना पड़ेगा और यहाँ पे देख रहे हैं ई सी आर रिटर्न फाइलिंग है, आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक कीजिएगा आपके पास में कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होकर आ जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे चालान एंट्री में आपको क्लिक करना पड़ेगा। चलिए इस पर क्लिक करते हैं। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा आप देख रहे हैं यहाँ पे डायरेक्ट चालान एंट्री का यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, आप जिस मंथ का आप यहाँ पे रिटर्न फाइलिंग करने जा रहे हैं वो मंथ आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा। अभी जो है जून का महीना चल रहा है तो मुझे जो है अभी मई के मंथ का जो है मेरे को रिटर्न फाइल करना है, तो उसके हिसाब से मैं यहाँ पे मई मंथ यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा। तो चलिए मैं यहाँ से मई मंथ सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे डन कर देंगे। Then उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे सेलेक्ट चालान टाइप है, तो यहाँ से जो है आपको चालान टाइप आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे जो है आपको एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्पेक्शन चार्जेस चालान जो है आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे ही सेलेक्ट करेंगे आपके पास में यहाँ पे देख रहे हैं एडमिनिस्ट्रेटिव चार्जेस यहाँ पे आ चुका है। तो यहाँ पे देख रहे हैं अकाउंट नंबर वन है, अकाउंट नंबर टू है, यहाँ ऐसे बहुत सारे अकाउंट यहाँ पे दिए गए हैं। तो यहाँ पे सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि सर यहाँ अकाउंट नंबर टू में कितना अमाउंट मुझे फिल करना है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे थोड़ा आपको क्लेरिफाई करना चाहता हूँ, तो आप लोग इस बात को बहुत ध्यान से सुने। अकाउंट नंबर टू में आपको फिल करने के लिए दो कंडीशन है। पहला जो कंडीशन है कि अगर आपने कोई नया बिजनेस स्टार्ट किया है और आप अपने बिजनेस के लिए कोई नया EPFO number लेते हैं और आपके कंपनी में आठ से दस एम्प्लॉय काम कर रहे हैं और उसके बाद जो है आपका कोविड नाइन्टीन के कारण या और कोई भी दूसरे रीजन के कारण जो है आपका बिजनेस बंद हो जाता है और आपका कंट्रीब्यूशन जो है आपके एम्प्लॉय की तरफ जो है वो जीरो रहता है, तो उस केस में जो है आपको यहाँ पे पाँच सौ रुपया आपको अकाउंट नंबर टू में आपको फिल करना पड़ेगा।
उसके बाद जो है मैं आपको दूसरा कंडीशन बताता हूँ। जैसे कि मैंने एक नया कंपनी फॉर्मेशन किया टेंडर लेने के लिए, मैं चाहता हूँ कि मैं रेलवे डिपार्टमेंट या कोई भी पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट में टेंडर लेने के लिए मैं अप्लाई करना चाहता हूँ, तो उसके लिए जो है आपको EPFO number का रिक्वायरमेंट रहता है। तो आप लोग क्या करते हैं, टेंडर लेने के लिए जो है आप लोग नया EPFO number आप लोग ले लेते हैं। तो उस केस में क्या होता है कि आप टेंडर तो फिल कर लेते हैं, तो उसके बाद अगर आपको टेंडर नहीं मिलता है तो उस केस में भी जो है आपको अपने EPFO का नील रिटर्न आपको फाइल करते रहना पड़ेगा। और उस केस में जो है आपका अकाउंट नंबर टू में जो है यहाँ पे सेवेंटी फाइव रुपीज़ आपका यहाँ फिल होगा। तो यहाँ पे आपको क्लियर है कि आपका अकाउंट नंबर टू में आपको कितना आपको फिल करना पड़ेगा। देन उसके बाद जो है आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा यहाँ पे आपको एक पॉपअप मैसेज आ चुका है। यहाँ फाइनल अमाउंट सेवेंटी फाइव रुपीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ कि क्या आप सही में प्रोसीड करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप ओके पे क्लिक करेंगे। देन उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे जो है आपका ड्राफ्ट चालान लिस्ट आ चुका है। तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, अगर आप इस चालान को अगर एडिट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे एडिट का एक ऑप्शन है। अगर आप इसको एडिट नहीं करना चाहते तो आपको डायरेक्टली इसको फाइनलाइज करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ से फाइनलाइज करते हैं क्लिक करके। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे पॉपअप मैसेज आया हुआ है, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे आपका चालान का जो T R R N number जो है आपका जनरेट हो चुका है। तो यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप ओके पे क्लिक कीजिएगा आप देख रहे हैं यहाँ पे जो है आपको पेमेंट करना पड़ेगा आपने जितना टोटल अमाउंट आपने फिल किया था। तो मैंने यहाँ पे सेवेंटी फाइव रुपीज़ मैंने फिल किया था, मुझे सेवेंटी फाइव रुपीज़ का जो है मुझे चालान का पेमेंट करना पड़ेगा। और आप अपने रिसिप्ट को जो है यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पर रिसिप्ट है, तो यहाँ डाउनलोड का बटन है, आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। और यहाँ से जो है आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ मैं इसको ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। आप देख रहे हैं मैंने अपने चालान को ओपन कर लिया है। यहाँ पे देख रहे हैं एडमिनिस्ट्रेटिव चार्ज जो है मैंने सेवेंटी फाइव रुपीज़ यहाँ फिल किया था, तो मुझे सेवेंटी फाइव रुपीज़ का ही पेमेंट करना है। तो उसके बाद चलिए मैं आपको पेमेंट करके दिखा देता हूँ कि आप कैसे पेमेंट करेंगे। तो यहाँ पे देख रहे हैं पेमेंट का ऑप्शन है, तो आप यहाँ पे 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 क्लिक करेंगे। जैसे ही आप पे पे क्लिक कीजिएगा आपके पास में यहाँ चालान पेमेंट का यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ से जो है आपको अपना बैंक सेलेक्ट कर लेना है। आपको जिस बैंक अकाउंट से जो है आपको यहाँ पे EPFO का पेमेंट करना है, तो यहाँ से आप अपना बैंक सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद जो है यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा, फिर ओके पे क्लिक करना है यहाँ पे। उसके बाद जो है यहाँ पे आपको पेमेंट मोड आ जाएगा कि अगर आपका करेंट अकाउंट होगा तो यहाँ पे पे एज कॉर्पोरेट यूजर आप क्लिक करेंगे। अगर आपका सेविंग अकाउंट होगा तो ये पे एज रिटेल यूजर आप क्लिक करेंगे। तो चलिए मेरा करेंट अकाउंट है तो मैं पे एज कॉर्पोरेट यूजर पे क्लिक करूंगा। उसके बाद जो है आपने जो भी बैंक सेलेक्ट किया होगा उसका इंटरनेट बैंकिंग का लॉगिन का डैशबोर्ड ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पे जो है आपको अपने इंटरनेट बैंकिंग का लॉगिन आईडी और पासवर्ड मेंशन करके जो है आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। तो चलिए मैं लॉगिन कर लेता हूँ। जैसे ही आप लॉगिन कीजिएगा आपके पास में यहाँ पे पेमेंट डिटेल आ जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे पेमेंट टाइप लिखा हुआ है, EPFO payment मैं करने जा रहा हूँ। उसके बाद जो है यहाँ पे आपका पे फ्रॉम अकाउंट, आप जिस अकाउंट से आप पेमेंट करना चाहते हैं वो अकाउंट यहाँ पे शो करेगा और उसका बैलेंस भी यहाँ पे शो करेगा। देन उसके बाद आपको मैं बता दूं कि यहाँ पे आपका EPFO Office का कोड आपका दिया गया है। यहाँ पे जो है आपका बिजनेस का जो है EPFO code यहाँ पे मेंशन किया रहेगा। देन चालान टाइप है यहाँ पे और आपको कितना टोटल पेमेंट करना है वो यहाँ पे लिखा रहेगा। सेवेंटी फाइव रुपीज़ में पेमेंट करना चाहता हूँ, इसलिए यहाँ पे सेवेंटी फाइव रुपीज़ यहाँ पे शो कर रहा है। उसके बाद जो है आपको कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करना है।
जैसे क्लिक कीजिएगा ये आपका दूसरा नंबर फॉर्म में आ जाएगा प्रीव्यू एंड कंफर्म पर, यानी कि अब आपको जो है यहाँ पे पेमेंट का कंफर्मेशन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो है आप यहाँ पे रिमार्क्स लिख सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे EPFO payment करने जा रहा हूँ तो मैं यहाँ पे EPFO payment में लिख दूंगा यहाँ पे। उसके बाद जो है आपको सबमिट पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक कीजिएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, EPFO payment is successful, your payment confirmation number. यहाँ पे आपका पेमेंट कंफर्मेशन नंबर दे दिया गया है। तो यहाँ से जो है आपका 30 सेकंड के बाद जो है आपका डायरेक्टली EPFO website पे आपको वापस चला जाएगा। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप इसका स्क्रीनशॉट भी लेके आप रख सकते हैं। अगर आपको इसको डाउनलोड करना है तो आप डायरेक्टली इसको डाउनलोड भी पीडीएफ कर सकते हैं यहाँ से। तो आप देख सकते हैं, मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ कि इस प्रकार से जो है आपको EPFO payment का रिसिप्ट आपको रिसीव हो जाएगा। उसके बाद आप देख रहे हैं मैं डायरेक्टली यहाँ पे EPFO website पे आ चुका हूँ। तो यहाँ से आपको दोबारा लॉगिन कर लेना है। तो उसके बाद जो है आपको यहाँ पेमेंट पे क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पे देख रहे हैं पेमेंट डायरेक्ट चलान है, आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे जो भी आपने चालान का पेमेंट किया है यहाँ पे आपका वो शो कर रहा है। आप देख रहे हैं यहाँ पे पेमेंट का जो स्टेटस है यहाँ पे अवेटिंग पेमेंट लिखा हुआ है, यानी कि इसको अपडेट होने में जो है आपको 15 मिनट टाइम लगता है। आप 15 मिनट के बाद आप चेक करें, यहाँ पे जो स्टेटस है आपका पेमेंट कंफर्म लिखाएगा। तो मैं यहाँ पे 15 मिनट वेट करूँगा, उसके बाद मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा कि आपका ये पेमेंट जो है आपका कंफर्म हो चुका है। तो फ्रेंड्स आप लोग इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। फ्रेंड्स 15 मिनट कंप्लीट हो चुका है, मैंने दोबारा जो है अपने EPFO profile में मैंने लॉगिन कर लिया है। तो उसके बाद जो है हम लोग चेक करेंगे कि आपका जो भी अवेटिंग पेमेंट था वो कंफर्म पेमेंट हुआ है कि नहीं। तो उसके लिए जो है आपको पेमेंट पे जाना पड़ेगा दोबारा, और यहाँ पे देख रहे हैं पेमेंट डायरेक्ट चलाना है, आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे जो है मेरा इन प्रोसेस चालान लिस्ट में अभी भी मेरा ये शो कर रहा है, इसका स्टेटस जो है अवेटिंग पेमेंट है, यानी कि मेरा अभी तक जो है पेमेंट कंफर्म नहीं हुआ है। अगर 15 मिनट के बाद भी जो है आपका ये चालान जो है इन प्रोसेस चालान में अगर शो कर रहा है तो इसको कंफर्म पेमेंट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पेमेंट पे जाना पड़ेगा और फिर आप यहाँ पे देख रहे हैं ECR return filing, आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप क्लिक कीजिएगा आपके पास में इस प्रकार से डैशबोर्ड ओपन होकर आ जाएगा। तो आप देख रहे हैं व्यू लॉग चलान है, आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप देख रहे हैं जो भी चालान आपका इन प्रोसेस चालान लिस्ट में शो कर रहा था वो चालान आपका यहाँ पे शो कर रहा है। तो यहाँ से उस चालान को जो है वेरीफाई करना पड़ेगा। तो वेरीफाई करने के लिए आप देख रहे हैं वेरीफाई है, आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। Then उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे मेरे को इस प्रकार से एक मैसेज डिस्प्ले हो रहा है कि unable to get the transaction status from bank, यानी कि ये आपके बैंक से जो है ट्रांजेक्शन डिटेल जो है नहीं निकाल पा रहा है। तो इसमें आपको टेंशन लेने वाली कोई भी बात नहीं है, आपको 24 आवर्स आपको वेट करना पड़ेगा, यानी कि आपको 24 घंटा वेट करना पड़ेगा इसके लिए। उसके बाद जो है आपको इसको चेक करना पड़ेगा कि आपका जो अवेटिंग पेमेंट है वो आपका कंफर्म पेमेंट हुआ है कि नहीं। तो फ्रेंड्स अब हम लोग 24 आवर्स के बाद इसको चेक करेंगे।
फ्रेंड्स 24 घंटा कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद मैं आज 14 तारीख को मैं लॉगिन करके इसमें चेक करूंगा कि मेरा जो अवेटिंग पेमेंट है वो कंफर्म पेमेंट हुआ है कि नहीं। तो आप देख रहे हैं मैंने अपने प्रोफाइल में मैंने लॉगिन कर लिया है। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पेमेंट पे जाना पड़ेगा। पहले हम लोग चेक करेंगे कि आपका व्यू लॉग चलान में आपका शो कर रहा है कि नहीं। तो उसके लिए जो है आपको ECR return filing पे आपको क्लिक करना पड़ेगा।
देन उसके बाद जो है आपको व्यू लॉक चलान पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप क्लिक कीजिएगा, आप देख रहे हैं फ्रेंड्स यहाँ पे पेमेंट कंफर्मेशन अवेटिंग चालान लिस्ट में आपका कोई भी यहाँ पे चालान शो नहीं कर रहा है, यानी कि आपका जो भी अवेटिंग पेमेंट था वो आपका कंफर्म पेमेंट हो चुका होगा। तो उसको चेक करने के लिए जो है आपको पेमेंट पे जाना पड़ेगा। देन उसके बाद आपको पेमेंट डायरेक्ट चालान पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे इन प्रोसेस चालान लिस्ट में भी जो है वो आपका चालान यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने मई के महीने का मैंने रिटर्न फाइल किया था, तो यहाँ पे वो शो कर रहा है, प्लस यहाँ पे स्टेटस जो है यहाँ पेमेंट कंफर्म लिख रहा है। तो यानी मेरा जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली कंफर्म हो चुका है। फ्रेंड्स, अगर आपने अपने बिजनेस के लिए EPFO number लिया है तो आप इस प्रकार से घर बैठे आप अपने EPFO number का नील रिटर्न फाइल कर सकेंगे। और मैं आपको बता दूं कि इसका जो नील रिटर्न है आपको हर एक महीने के 15 तारीख से पहले आपको फाइल करना है। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को और भी कोई प्रॉब्लम आता हो इस वीडियो के रिगार्डिंग तो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको वहां पे आंसर भी करूंगा और आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड भी करूंगा। और वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक एंड शेयर जरूर करें। और मेरे चैनल पर नए हैं तो फ्रेंड्स आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले। तो बस आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।